Hello everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लहंगे का Blouse बनाएंगे और इसे हम सबसे अच्छी पैटर्न में बना रहे हैं। तो Blouse जो है हमारे पास वो कुछ इस टाइप का है जिसमें फ्रंट और बैक दोनों नेक बने हुए हैं, बट इसे हमें सब्यसाची में कन्वर्ट करना है। ये देखिए, फ्रंट का है और बैक का डीप इस तरीके से दिया हुआ है। तो इसमें हम सब्यसाची पैटर्न बनाएंगे और जिमी चू फैब्रिक में भी हम सब्यसाची पैटर्न बना सकते हैं। तो वो किस टाइप का दिखता है, उसका लुक किस टाइप का आता है, वो मैं आपको दिखाने वाली हूँ। तो देखिए, ये sabyasachi blouse है जिसे हमने जिमी चू फैब्रिक में बनाया है। तो ऐसा नहीं है कि सब्यसाची सिर्फ सब्यसाची लहंगे में ही हम Blouse बना सकते हैं, उसको साड़ी पर भी बना सकते हैं और कोई भी फैब्रिक पर बना सकते हैं। ये देखिए, ये लहंगे का Blouse है और ये साड़ी का है, जिसमें साड़ी का जो Blouse होता है ये वो वाला है और इसमें भी हमने सब्यसाची पैटर्न बनाया है। तो देख लीजिए, सभी में Blouse अच्छे sabyasachi blouse का लुक अच्छा आता है। तो आप कोई भी फैब्रिक में sabyasachi blouse बना सकते हैं। तो आज हम नेट के फैब्रिक में बनाएंगे। जिमी चू फैब्रिक में मैंने आपको बता दिया कि उसमें भी बना सकते हैं और नेट के फैब्रिक में अब हम बनाने वाले हैं। तो चलिए हम उसकी कटिंग और स्टिचिंग स्टार्ट करते हैं।
तो यहाँ पर शोल्डर ले लेना है हमें 5.5 इंच और आर्म होल ले रहे हैं हम 6 इंच। यहाँ पे लाइन को ड्रॉ करना है। यहाँ पर हमें चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है, तो 34 का फोर्थ पार्ट होगा 8.5 इंच और 2 इंच प्लस करेंगे हम मार्जिन के लिए। आप चाहें तो 1.5 इंच भी रख सकते हैं। टोटल लेंथ Blouse की 13.5 इंच रखना है, 1 इंच इसमें प्लस कर लिया मार्जिन का, 14.5 इंच लिया है। यहाँ पर अभी हमें एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेनी है और 1 इंच से आर्म होल के साइड पर गोलाई देनी है। तो इस तरह से हमने गोलाई दी। अब हमें यहाँ पे नेक की विड्थ रखनी है 2.5 इंच। नेक की लेंथ हम अपने अकॉर्डिंग रखेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने नेक की जो लेंथ है वो रखी है 8.5 इंच। सेंटर पर इसमें फैब्रिक अटैच होगा। यहाँ पर देखिए इसका जो शेप है वो कुछ इस टाइप से देना है, ठीक है। ये देखिए, तो यहाँ पर जितना आपको रखना है आप उतना रख सकते हैं। टक्स पॉइंट टेन इंच रखा, यहाँ पर 3.5 इंच लिया है। उसके नीचे हम यहाँ पे मार्क करेंगे 3 इंच पर। यहाँ से लाइन को ड्रॉ करेंगे, यहाँ से लेना है हमको, यहाँ से स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। इसके बाद हमें यहाँ पे टक्स लेना है 2.5 इंच, यहाँ से 1 इंच लेना है और इस टाइप से शेप देना है। इस टाइप से शेप देने के बाद यहाँ से भी एक डार्ट ले लेनी है हाफ इंच की, 0.25 इंच ऊपर, 0.25 इंच नीचे। अब यहाँ पे हमें थ्री थ्री इंच पे मार्क करते जाना है, यहाँ से इसको इस तरह से मिला देना है। यहाँ पर इसका पूरा स्ट्रेट हमें 3 इंच तक मार्क करना है।
यहाँ से हमें स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करनी है इस तरीके से। यहाँ से हमें इस टाइप से शेप देना है, ठीक है। तो ये हमारा sabyasachi blouse की मार्किंग हो गई है और ये वाला जो पार्ट है इसको हम कट कर देंगे सभी पार्ट्स को। यहाँ पर देखिए थ्री इंच यहाँ पर एक्स्ट्रा जो हो रहा है ना उसको इस तरह से कट करना है। अभी यहाँ पर हमें वेस्ट का हमारा फोर्थ पार्ट लेना है और टू इंच मार्जिन का ऐड कर देना है यहाँ पर। तो वेस्ट थी हमारी ट्वेंटी एट, उसका फोर्थ पार्ट लिया हमने सेवन इंच और टू इंच ले लिया मार्जिन के लिए। तो इस टाइप से लेना है। अभी इसमें आपको कोई भी एक्स्ट्रा लेने की ज़रूरत नहीं है। ये डार्ट तो हमारी अलग ही निकल जाएगी, नीचे वाला पार्ट भी हमारा अलग निकल जाएगा। ये देखिए इस तरह से हमारी बेल्ट आ जाएगी। यहाँ पर बेल्ट को बराबर इस तरह से कट करना है और ये वाला पार्ट भी हम यहाँ पर कट करेंगे। ये देखिए इसको इस तरह से टैप करेंगे। यहाँ पे जो कट है, जो टक्स पॉइंट लिया था वहाँ पर एक कट लगा देना है। कट हमने यहाँ पर लगा दिया है। तो इस टाइप से आप किसी भी साइज़ का sabyasachi blouse कट कर सकते हैं। अगर आपका साइज़ बड़ा है, जैसे 36 इंच है, तो टक्स पॉइंट के नीचे हमने 3 इंच पे मार्किंग की थी, वो आपको 3.5 इंच पे मार्क कर लेना है। तो आप 36 साइज़ का भी कट कर सकते हैं। यहाँ पर हमें जो हमारा ये वाले पार्ट है इन पर हमें यहाँ पर टैप लगाकर इनको ज्वाइन करना है और इन्हें यहाँ पर मार्जिन ले लेना है। इसमें हम सभी साइड से मार्जिन लेंगे, इसमें यहाँ से मार्जिन लेना है। तो अभी हम जो लाइनिंग फैब्रिक है उसमें बैक पार्ट को कट करेंगे पहले। तो बैक पार्ट में हम यहाँ पर देखिए इस तरह से फोल्डेड साइड पर हमें मार्किंग कर लेनी है। टोटल लेंथ 14.5 इंच रखेंगे। शोल्डर लेना है हमको 5.5 इंच, आर्मोल लेना है 6 इंच, चेस्ट का fourth part 8.5 inch, 2 inch margin, waist है 28, उसका fourth part 7 inch, 2 inch margin और 1 इंच बैक टक्स के लिए। साइड से लाइन को ड्रॉ करना है और 1 इंच से आर्मों के साइड पर गोलाई देनी है। इसको कट करेंगे और इसी तरीके से हमने फ्रंट वाले पार्ट भी कट कर लिए हैं। तो ये देखिए यहाँ पर इसमें यहाँ से यहाँ से और यहाँ से हमने हाफ हाफ इंच का मार्जिन लिया, राउंड में हमने सभी साइड से लिया और इसमें हमने सिर्फ गोलाई से लिया है, ठीक है। तो इस टाइप से आपको मार्जिन इसमें ऐड कर लेना है। अब इसे हम सेंटून फैब्रिक पर कट करेंगे। तो पहले हमें स्लीव्स देख लेनी है। स्लीव्स में हाफ इंच शोल्डर को स्टिच करने के लिए छोड़ना है। बाकी जो आर्मोल आ रहा है वो 9.5 इंच आ रहा है।
तो ये हमारा स्लीव्स का फैब्रिक है। स्लीव्स की जो लेंथ है वो टेन इंच रखेंगे और वन इंच प्लस करेंगे मार्जिन के लिए। इलेवन इंच ले लेना है और इस तरह से नॉर्मली हमने यहाँ पर स्लीव्स को डाउन कर दिया है। इसमें हम जॉइंट लगाने के बाद स्लीव्स को एक बार और कट करेंगे। तो अभी इसे हमें सैटन फैब्रिक पर कट करना है। तो इस तरह से फोल्ड करते हुए सभी पार्ट्स हम इसके कट कर लेंगे। तो सैंटून फैब्रिक पर सभी पार्ट्स कट कर लिए हैं। अब हमें इसे मेन फैब्रिक पर कट करना है। तो मेन फैब्रिक जैसे कि मैंने आपको बताया था कि लहंगे का Blouse है और लहंगे के Blouse में जो वर्क दिया हुआ उसे हम सब्यसाची पैटर्न पर कैसे यहाँ पर कट करेंगे। तो देखिए ये फ्रंट वाला पार्ट है, फ्रंट वाले पार्ट को बराबर से इस तरीके से हमको रखना है और यहाँ पर हमारा ये वाला पार्ट कट हो जाएगा। ये देखिए इस तरह से हमें इसे कट करना है। ये वाला पार्ट कट हो गया। अब हम इसका बेल्ट कट कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से रखकर इसको कट करना है। अब ये हमारा बैक वाला पार्ट हो गया क्योंकि बेल्ट को हमने कट कर लिया। बैक वाले पार्ट को कट करेंगे। ये देखिए तो कभी हमको नेक हमारा ज़्यादा ब्रॉड लगता है तो इस तरह से सेंटर वाला पार्ट हम निकाल सकते हैं, ठीक है, उसको कम कर सकते हैं और ये वाला पार्ट हम इस तरीके से यहाँ पर ले सकते हैं, जिससे क्या होगा नेक हमारा छोटा हो जाएगा और सेंटर भी, सेंटर में भी इसमें ऐसी कोई डिज़ाइन नहीं दी है जो हमारी कट हो, ठीक है, बस छोटे फ्लावर ही बने हैं। तो इस तरह से हमें कट कर लेना। अगर आप चाहें नीचे का जो बेल्ट है वो बड़ा रखना चाहते हैं तो आप ये नीचे वाली बॉर्डर भी ले सकते हैं, ठीक है। तो क्योंकि मुझे बेल्ट नेक थोड़ा सा डीप करना था इसलिए बेल्ट मैंने थोड़ा छोटा किया है। अब ये है हमारी स्लीव्स। स्लीव्स को भी हमें नॉर्मली कट कर लेना है। नीचे की साइड से हाफ इंच एक्स्ट्रा लेना है फोल्ड के लिए। स्लीव्स को भी कट कर लिया है। सभी पार्ट्स हमारे यहाँ पे कट हो गए हैं। अब हम इसे स्टिच करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें लाइनिंग और सैंटून फैब्रिक को स्टिच कर लिया है यहाँ पर, और ये वाले पार्ट को भी हमने नेट, सैंटून फैब्रिक और लाइनिंग फैब्रिक तीनों के साथ हमने इसको स्टिच किया है। अब एक और लाइनिंग फैब्रिक हमको कट करना है क्योंकि हम इसमें पैड अटैच करने वाले हैं। तो यहाँ पर हमने लाइनिंग फैब्रिक को ऊपर रखा क्योंकि हम इसे पलट देंगे, ठीक है। इस तरह से हमने नेक को स्टिच कर लिया। नेक पर हमें कट लगा देना है छोटे-छोटे और उसको पलट देना है। ये देखिए नेक को हम इस तरीके से स्टिच करेंगे।
यहाँ पर इसको हम थोड़ा सा इस तरह से ओवरलैप करेंगे। ये देखिए, इसको इस तरह से स्टिच कर दिया तो ये यहाँ से पैक हो गया है। पैक होने के बाद अभी जो नीचे वाला पार्ट है उसको हमें इस तरह से मेज़र कर लेना है। पहले जितना ये एक्स्ट्रा है उसको हमें स्टिच कर देना है। सेंटर से हमने इसको स्टिच किया। स्टिच करने के बाद इसे हम सेंटर पर रखकर स्टिच करेंगे। तो जो लाइनिंग वाला फैब्रिक है उसको हटा देना है, क्योंकि हमें उसमें लाइनिंग वाला पार्ट अटैच करेंगे, क्योंकि हमें इसमें पैड लगाना है। तो मेन फैब्रिक और जो एक और लाइनिंग फैब्रिक लगाया है उनको हमें अलग अलग स्टिच करना है। ये देखिए, इस तरह से मैंने इसको स्टिच कर दिया है। ये देखिए, इस पर आयरन कर लेंगे अच्छे से और जो हमारा लाइनिंग वाला फैब्रिक है उस पर भी हम इस तरह से स्टिच कर देंगे, जैसे कि हमने मेन फैब्रिक को स्टिच किया है। इस पर आयरन कर लेना है एक बार और। तो देखिए, आयरन हमने इसमें कर लिया। पैड अटैच करेंगे। पैड अटैच करने के लिए हमें यहाँ पे सेंटर पर एक प्लस का साइन बनाना है। दोनों ही कप्स पर हमें प्लस के साइन बना लेना है और इसे हम लाइनिंग फैब्रिक पर जो हमने कट लगाया था वहाँ पर हम इसको स्टिच कर देंगे। तो ये यहाँ से स्टिच हो जाएगा। सेम इसी तरीके से दूसरा वाला जो कप्स है वो उसको अटैच कर देना है। ये देखिए, तो उसको भी हमने अटैच कर दिया है। अब इसको हम अच्छे से सेट करके इस पर आयरन करने के बाद इसको हम नीचे के साइड से स्टिच कर देंगे। ये देखिए, तो ये इस तरह से सेट हो जाएगा। सेट इसको करना पड़ेगा। ये देखिए, इस पर आयरन करके भी आप सेट कर सकते हैं इसको। अब नीचे के साइड से हम इसको स्टिच करेंगे, ठीक है। ये देखिए, पूरे ही साइड से स्टिच करना है। तो बैक साइड से ये कुछ इस टाइप का दिख रहा है। अब इसका जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक हो उसको हमें कट कर देना है।
अब ये हमारी बेल्ट है, तो बेल्ट को हमें नीचे के साइड से पहले स्टिच कर देना है। तो पहले हमने सेंटून फैब्रिक रखा, उसके ऊपर नेट फैब्रिक रखा राइट साइड पर, उसके ऊपर हमने लाइनिंग फैब्रिक रखा। तो जब इसको हम पलटिंग करेंगे तो ये जो लाइनिंग फैब्रिक है वो अंदर के साइड पर चला जाएगा। ये देखिए, एक स्टिच हम लाइनिंग फैब्रिक के ऊपर से करेंगे। ये देखिए, अब इसमें हमें जो हमारा सेंटून और नेट फैब्रिक है उन दोनों को हमें साथ में स्टिच करना है, क्योंकि जो हमारा लाइनिंग फैब्रिक है उसको हम अलग स्टिच करेंगे और सेंटून और नेट फैब्रिक को अलग स्टिच करेंगे। तो जो हमारा लाइनिंग फैब्रिक है उसी के बराबर हमें सेंटून और नेट फैब्रिक को कट करना है। तो पहले हम इसको स्टिच कर लेंगे। ये देखिए, लाइनिंग के बराबर पूरा कट करना है। अब इस पर हमें कट लगा लेना है हाफ इंच जितना हमने इसमें यहाँ पर एक्स्ट्रा लिया था ना, हाफ इंच जितना, उतना हम इसमें इस तरह से कट लगाएंगे। ये देखिए, पहले हमें सेंटर से इसको इस तरह से स्टिच करना है, फोल्ड करते हुए। जो लाइनिंग फैब्रिक है उसको हम फोल्ड करते हुए स्टिच कर रहे हैं। ये देखिए, एक साइड से हमने इसको स्टिच कर दिया है, दूसरे साइड से हम इसको स्टिच करेंगे और ये ऊपर वाला पार्ट फोल्ड होते हुए स्टिच होगा। तो लाइनिंग फैब्रिक को हमें दूसरे वाले साइड से भी स्टिच कर देना है। ये देखिए, अब इसको हम यहाँ से इस तरह से फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। ये देखिए, तो हमने इसको स्टिच कर लिया है। दूसरे साइड से भी सेम इसी तरीके से स्टिच करना है।
और इसके में जो डायमंड लगे वो हमको निकाल लेना है, जिससे क्या हो जाए, अगर निकालेंगे नहीं तो हमारी जो नीडल हैगी वो टूट सकती है, तो इसलिए हमें इसको पहले ही निकाल कर फिर स्टिच करना है। तो देखिए बेल्ट को भी हमने स्टिच कर दिया, परफेक्ट फिनिशिंग आ गई है इसमें। अब इसके ऊपर हमें लेस लगा देनी है जिससे ये और भी सुंदर दिखेगा। तो यहाँ पर हमें इस तरीके से लेस लगानी है। और आप कोई भी साइज़ बना रहे हो और सब्यसाची को इसी तरीके से स्टिच करना है। आप चाहे पैड वाला बना रहे हो चाहे विदाउट पैड वाला बना रहे हो। इससे क्या होगा ना, अंडरग्राउंड फिनिशिंग हो जाएगी इसमें। और यहाँ पे कॉर्नर निकालते हुए हमें यहाँ पर लेस को लगाना है। ये देखिए तो हमने इसको स्टिच कर दिया है। साइड से एक स्टिच और लगा देनी है। तो यहाँ पर भी इसके डायमंड निकाल लेकर और फिर आपको स्टिच लगाना है। ये देखिए तो हमने यहाँ पर इसमें पैड लगा दिए और लेस भी लगा दी है। अब ये हमारा बैक वाला पार्ट है, तो बैक वाले पार्ट को हमने सेंटून रखा और फिर ऊपर उसके नेट फैब्रिक रखा। उसके ऊपर हम लाइनिंग फैब्रिक रखेंगे क्योंकि इसमें हम कोई भी पेपर पेस्टिंग यूज़ नहीं कर रहे हैं। और जो नेक था वो तो हमने पहले इसको कट कर लिया था, एक्स्ट्रा जो था जितना हमको ज़्यादा लग रहा था उतना हमने इसको कट कर दिया था। और यहाँ पर हमने नीचे के साइड से भी इसको फोल्ड करते हुए स्टिच कर दिया है। तो यहाँ पर हमने जो हमारा नेक था उसी के साइड से बिल्कुल स्टिच की है। अब देखिए यहाँ पर मैंने क्या किया, 2.5 इंच पर इस तरह से डोरी को अटैच कर दिया है, ठीक है। और इसको हम पलट देंगे तो डोरी हमारी बाहर के साइड पर आ जाएगी और नेक में भी हमारी फिनिशिंग आ गई है। तो देखिए जैसा हमको नेक चाहिए था तो वैसा हमने यहाँ पे बना लिया है, नेक ज़्यादा हमने ब्रॉड नहीं किया। ये देखिए तो इस तरह से आप नेक जो है उसको आप छोटा कर सकते हैं, ब्रॉड से कम कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ पर हमें नेक पर स्टिच करनी है और नीचे के भी साइड पे हमको स्टिच कर देना है। बाकी साइड से भी स्टिच करके एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करेंगे।
नीचे के साइड मैंने लेस लगा दी है और अब हमें यहाँ पे हुक की पट्टी लगानी है लाइनिंग फैब्रिक को डबल करते हुए। ऊपर नीचे तो दोनों साइड एक्स्ट्रा फैब्रिक रखा था, उसको फोल्ड करते हुए स्टिच करना है और जो लाइनिंग फैब्रिक है उसको पूरा अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच करना है, तो जिससे हमारी लाइनिंग जो हमारी हुक वाली पट्टी है वो कंप्लीट हो जाएगी। तो हुक वाली पट्टी को कंप्लीट कर लिया है। आई वाली पट्टी लगानी है, तो आई वाली पट्टी में हमने यहाँ पे इसको थ्री इंच रखा है विड्थ में। इसमें भी ऊपर साइड नीचे दोनों साइड एक्स्ट्रा फैब्रिक रखना है इसे फोल्ड करने के लिए और स्टिच कर देना है। एक बार और हम फोल्ड करते हुए स्टिच कर देंगे तो आई की पट्टी भी हमारी कंप्लीट हो जाएगी। ये देखिए, तो हुक और आई की पट्टी कंप्लीट कर ली है। अब यहाँ पर जो हमारी स्लीव्स थी, स्लीव्स में हमने जॉइंट लगा लिया है लाइनिंग फैब्रिक पर। अब हम इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद हमें यहाँ पर स्लीव्स को कट करना है। तो देखिए, एक बार हम बैक वाला जो पार्ट है उसको एक बार और मेज़र कर लेंगे। यहाँ से ये कितना आ रहा है, nine, nine point five inch. Length इसकी इलेवन इंच थी, यहाँ से हम इसको nine point twenty five inch ले रहे हैं। फोर इंच पर स्लीव्स को हमें डाउन करना है। ये देखिए, इस तरह से स्लीव राउंड जो है वो फाइव इंच है और टू इंच लेना है मार्जिन के लिए। तो हमने जो टेन इंच था उसका हाफ लिया फाइव इंच और two inch margin, total seven inch पे मार्क करते हुए इसको कट कर दिया है। अब टू पार्ट्स में हमें फ्रंट के लिए शेप देना है। तो पहले हमने सेंटून और इन दोनों को नेट फैब्रिक को स्टिच किया था, ठीक है। फिर उसके बाद हमने इसके ऊपर कॉटन फैब्रिक रखकर पलट दिया है। अब हमें यहाँ पे शोल्डर को स्टिच कर देना है। इसमें हमें नॉर्मली लटकन लगा ली है। अब हम स्लीव्स को स्टिच करेंगे। तो स्लीव्स का जो एक्स्ट्रा फैब्रिक कट किया था उसको हमें फ्रंट में स्टिच करना है। ये देखिए, तो इस तरह से स्लीव्स को स्टिच कर लिया। फिटिंग लगानी है सेंटर से चेस्ट के फोर्थ पार्ट पर। यहाँ पर हमें वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है और यहाँ पर वेस्ट में जो है वो वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेंगे। स्लीव्स राउंड का हाफ लेना है, टेन है तो उसका हाफ लेंगे फाइव इंच। फाइव इंच पे मार्क करेंगे और तीनों मार्किंग को मिलाते हुए हमें फिटिंग लगानी है। तो हमारा ये sabyasachi blouse बनकर कंप्लीट हो गया है। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.